तो दोस्तों फाइनली वो वीडियो आ गई है जिसका आप सभी को बेसब्री से इंतजार था, यानी कि Exorcist टीवी सीरीज के सीजन टू का। यहाँ पर भी टोटल टेन एपिसोड्स हैं और ये जो सीजन है वो पिछले सीजन से काफी अलग है एंड काफी डरावना भी है। तो अगर आपने इसके Season 1 को नहीं देखा है तो जाकर जरूर देख लें, अदरवाइज आपको काफी सारी चीजें समझ में नहीं आएंगी। दोस्तों मैंने कल ही एक शानदार मूवी जी को एक्सप्लेन किया है जो कि काफी बढ़िया फिल्म है, तो जाकर जरूर देख लेना। तो उन वीडियोस का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक Horror कॉमेडी शॉर्ट फिल्म के बारे में बताना चाहता हूं जिसका नाम है CHAIPATTI। ये Horror कॉमेडी शॉर्ट फिल्म मेरी रिकमेंडेशंस में आई and I was amazed by the concept. कुछ दोस्त एक रात बैठकर एक रिचुअल ट्राई करते हैं, लेकिन चीजें उनके प्लान के अकॉर्डिंग नहीं जाती एंड फिर जो होता है उसको जानने के लिए तो आपको ये शॉर्ट फिल्म देखनी ही पड़ेगी। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इस शॉर्ट फिल्म को जरूर देखें, you won't be disappointed. CHAIPATTI short horror comedy film को डायरेक्ट किया है सुधांशु राय ने, जो कि एक बेहतरीन स्टोरी टेलर हैं। वो इस प्रकार की बढ़िया थ्रिलर Horror कहानियां लिखते हैं एंड अपने चैनल पर सुनाते भी हैं। ये फिल्म हॉटस्टार पर पॉपुलर कैटेगरी में ट्रेंडिंग भी चल रही है, तो आप कहानीकार सुधांशु राय यूट्यूब चैनल पर जाकर CHAIPATTI फिल्म को जरूर देखें एंड उनके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना।
चाय बत, चाय बत, चाय बत।
इतनी रात को चाय पत्ती कौन मांगता है यार?
तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। कहानी Season 1 के छह महीने के बाद में शुरू होती है। आखिरी सीजन के एंड में वेटिकन ने फादर मार्कस को EXORCIST की पोस्ट से निकाल दिया था। थॉमस एंड मार्कस अब अंडरग्राउंड हैं, सीक्रेटली अनऑफिशियली एग्जॉर्सिज्म कर रहे हैं। वेटिकन में डेविल वर्शिपर्स की कॉन्स्पिरेसी अभी भी एक्टिव है। कई high level cardinals, bishops demon के साथ में इंटीग्रेटेड हैं एंड वो सीक्रेटली अपना मिशन चला रहे हैं। एपिसोड वन की शुरुआत में हम थॉमस एंड मार्कस को एक रूरल एरिया में देखते हैं। ये दोनों सिंडी नाम की एक पजेस हुई लेडी को अपनी वैन में बैठाकर भाग रहे होते हैं। ड्राइव करते टाइम थॉमस को एक विजन आता है और वो एक स्मॉल चर्च में था, थोड़ा डरा भी हुआ था। अब उस चर्च के दीवार पर कई सारे बच्चों के फिंगरप्रिंट्स उसको दिखाई देते हैं, जिसकी इंपॉर्टेंस हमको आगे पता चलेगी। उसे वहां पर सिंडी दिखाई देती है जो कि अपने बेबी के साथ में एंड वहां पर कई सारे और भी बच्चे थे जो कि खेल रहे थे। बैकग्राउंड में सिंडी का फेवरेट म्यूजिक बज रहा था। अब एक बच्चा एक घोड़े वाले टॉय को मारता है जिससे ब्लैक लिक्विड गिरने लगता है एंड उस लिक्विड से एक डीमन बाहर आता है जो कि कंप्लीटली ब्लैक था। सिंडी भी काफी ज्यादा डरावनी दिखने लगती है एंड थॉमस इस सबको देखकर वापस रियलिटी में आता है। ये बिल्कुल वैसा ही था जैसे कि आखिरी सीजन के लास्ट एपिसोड में हुआ था। वहां पर पजूजू डीमन थॉमस के माइंड में घुसकर उसके सामने मार्कस के रूप में आया था।
वो उसको उसी विजन रियलिटी में ट्रैप करना चाहता था। एज हमने लास्ट एपिसोड में देखा कि पजूजू डीमन वहां पर कामयाब नहीं हुआ। अब यहाँ पर थॉमस के पास में भी ये एबिलिटी आ गई थी, वो भी खुद विजन रियलिटी में जाकर चीजों को देख सकता था। अब उसको पजेस हुए लोगों या फिर पजेस्ड प्लेस के पास जाते ही उसको विजन्स आने लगते थे एंड उसको काफी सारी आवाजें सुनाई देती थी। बट ये चीज काफी ज्यादा रिस्की थी क्योंकि इसके अंदर थॉमस की जान का भी खतरा था। खैर, इनके पीछे सिंडी का हस्बैंड पुलिस चीफ था जो कि अपने सारी यूनिट के साथ में थॉमस एंड मार्कस को ढूंढ रहा था। एज इन दोनों ने उसकी वाइफ को एग्जॉर्सिज्म करने के लिए किडनैप किया था। ये दोनों अब फुल टाइम इलीगल तरह से एग्जॉर्सिज्म कर रहे थे क्योंकि यहाँ पर जो हेड चर्च था वो कॉम्प्रोमाइज हो गया था। इस सीजन की कहानी वॉशिंगटन राज्य के नैकबर्न आइलैंड में रह रही किम फैमिली के ऊपर है। यहाँ पर हम एंडी किम नाम के एक आदमी को देखते हैं जो कि एक foster home चला रहा था। उसकी वाइफ निकी ने पिछले साल डिप्रेशन में आकर सुसाइड कर लिया था। एंडी के घर में Verity, Shelby, Truck, Caleb and Grace नाम के बच्चे थे। ये सभी डिफरेंट डिफरेंट foster home से यहाँ पर आए थे। केलब यहाँ पर ब्लाइंड बच्चा था जो कि सबसे आखिर में इस घर में आया था। ग्रेस सबसे छोटी बच्ची थी जिसे एग्रोफोबिया हुआ था। वो घर से बाहर जाने से डरती थी। वो घर में भी कभी कभी चेहरे को कवर करके घुमा करती। शेल्बी यहाँ पर हाईली रिलीजियस था एंड वेरिटी यहाँ पर एक लेस्बियन थी जो कि अपने पास्ट में काफी ज्यादा ट्रॉमा से गुजर चुकी थी। चारों किड्स सब स्कूल जाते टाइम उनके घर के बाजू के एक घर पर आते हैं जिसके सामने एक कुआं था। ये घर हॉन्टेड हाउस से इनफेमस था। लेजेंड के मुताबिक आइलैंड विच ने यहाँ पर अपने बच्चों को पॉइजन देकर मार डाला था, उनकी बॉडीज को कुएं में फेंक दिया था। वेरिटी अब केलब से ये कहती है कि यदि तुम इस कुएं के ऊपर दस सेकंड्स तक खड़े रहोगे तो तुम्हें उन बच्चों की आवाज सुनाई देगी जो कि यहाँ पर मरे थे। वो यहाँ पर केलब को चैलेंज कर रही थी। केलब चैलेंज को एक्सेप्ट करके उस कुएं पर खड़ा हो जाता है, बट मात्र तीन सेकंड्स के बाद ही शेल्बी उसे वहां से उठाकर नीचे लाता है। वेरिटी को ऐसा मजाक करने के लिए डांटता भी है। थॉमस एंड मार्कस अब एक वीरान शेड पर आते हैं एंड सिंडी को बांध देते हैं। यहाँ पर सिंडी की फिजिकल हालत काफी ज्यादा खराब थी तो मार्कस उसके लिए फार्मेसी से कुछ medicine and first aid kit लाने के लिए कहता है। थॉमस के जाने के बाद में सिंडी के अंदर का डीमन मार्कस से ये कहता है कि थॉमस ने मुझे उसके अंदर झांकने दिया, उसकी सोल बहुत ही टेस्टी है। लेटर ऑन मार्कस थॉमस को डांटता है और कहता है कि एग्जॉर्सिज्म रियल वर्ल्ड में ही रहकर किया जाता है, प्रेयर से या फिर चैंटिंग से। विजन रियलिटी में एग्जॉर्सिज्म करना काफी रिस्की है, इससे तुम भी वहां पर ट्रैप हो सकते हो। थॉमस इससे एग्री नहीं करता एंड ये कहता है कि सालों से EXORCIST ऐसे ही करते आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वही एक मेथड है। जैसे कि मैंने एंजेला को उसके विजन में जाकर निकाला, वैसे ही मैं यहाँ पर भी कर सकता हूँ। यहाँ पर थॉमस को ये विजन्स गॉड का गिफ्ट लग रहा था, बट मार्कस यहाँ पर कन्विंस नहीं होता। उधर किम हाउस में रोज कूपर नाम की एक फॉस्टर केयर ऑफिसर आती है जो कि इन बच्चों की लिविंग कंडीशन को देखने आई थी। रोज एंड एंडी कॉलेज के अच्छे फ्रेंड्स थे। रोज यहाँ पर सबके साथ में डिनर करती है, लेकिन नोटिस करने वाली बात यह थी कि ग्रेस यहाँ पर नहीं आती।
थॉमस अब फार्मेसी से मेडिसिन लेकर आता है, जिसे देखकर वहां पर खड़ा हुआ एक आदमी उस पर शक करने लगता है। वो पुलिस चीफ का साला था, इसलिए उसे इन्फॉर्म कर देता है। लेटर ऑन हम थॉमस एंड मार्कस को हैवी एग्जॉर्सिज्म करते हुए देखते हैं, जहां पर वो पजेस डीमन तड़प रहा था। पुलिस भी अब थॉमस को फॉलो करते हुए उस शेड पर आ गई थी। उन्हें अंदर आने से रोकने के लिए अब मार्कस बाहर चला जाता है। आधी रात को रोज पानी पीने उठती है, जहां पर वो ये देखती है कि ट्रक स्लीप वॉक कर रहा है। तब एंडी आकर उसको पीछे से पकड़ता है और उसको रूम पर ले जाने लगता है। एंडी ये कहता है कि जब भी ट्रक स्ट्रेस में आता है तब उसे ऐसे दौरे पड़ने लगते हैं। रोज ये देखती है कि केलब भी अपने बेड पर नहीं है और उसके रूम की विंडो खुली हुई है। एंडी केलब को घर के अंदर ढूंढने लगता है, बट वो कहीं पर भी नहीं मिलता। वो सभी बच्चों को जगाकर सबके साथ में केलब को आइलैंड में ढूंढने लगता है। मार्कस पुलिस को कन्विंस करने जाता है, बट पुलिस वाला गुस्से में था। वो मार्कस को पीट कर सिंडी को हॉस्पिटल ले जाने की बात करता है। एंडी को केलब उसी कुएं के ऊपर मिलता है एंड वो वहां पर अपना चैलेंज पूरा कर रहा था। एंडी फौरन आकर केलब को पकड़ता है एंड उसे नीचे खींचता है। रोज इस चीज को देखकर डर जाती है। शेड में अब थॉमस अपना मेथड यूज करने जाता है एंड फिर से विजन में सिंडी से मिलने जाता है। उसे सिंडी उसी चर्च के कन्फेशन बॉक्स में दिखाई देती है। तभी पुलिस चीफ और उसका साला अंदर आकर थॉमस को भी मारते हैं, जिससे थॉमस वापस रियलिटी में आ जाता है। वो सिंडी को वहां से ले जाता है एंड इन दोनों को अरेस्ट कर लेता है। रोज केलब की हालत को देखकर थोड़ी चिंता में थी। अब हमें इस घर की दीवार पर वैसे ही बच्चों के फिंगरप्रिंट्स दिखाई देते हैं जैसे थॉमस ने अपने विजन में देखे थे। यहाँ पर ग्रेस भी उठ गई थी जिसको एंडी सोने के लिए कहता है एंड इसी के साथ में एपिसोड वन खत्म हो जाता है। एपिसोड टू की शुरुआत में हम डेवन बेनेट को देखते हैं। तो यहाँ पर उनका सरनेम बेनेट है एंड कई लोगों को ये लगा कि उनका नाम बेनेट है क्योंकि आईएमडीबी पर बस फादर बेनेट लिखा हुआ है। जिन्होंने सीरीज देखी होगी उन्होंने नोटिस करा होगा कि इनका नाम डेवन बेनेट है एंड इसलिए ही मैं इनको डेवन बुलाता हूँ। तो I believe जितने भी Ghost series family members को यहाँ पर डाउट हो रहा था उनका डाउट क्लियर हो गया होगा। फादर डेवन अपने कॉन्स्पिरेसी के एविडेंस को वेटिकन के जजेस के सामने रख रहे थे। वो जजेस को कार्डिनल गैलियो के बारे में कहते हैं जो साइमन मारिया जैसे डेविल वर्शिपर से मिले हुए थे। कार्डिनल गैलियो सभी आरोपों से इनकार करते हुए होली वाटर को पी लेते हैं, जिससे उनको कुछ भी नहीं होता। यानी कि डीमन के साथ में उनका पोजेशन तो था, लेकिन वो इंटीग्रेट नहीं हुए थे। यदि हुए होते तो होली वाटर ड्रिंक नहीं कर पाते। या फिर ये भी हो सकता है कि इन जजेस में से कोई ना कोई उसके साथ में मिला हुआ है, तो उनको असल में होली वाटर पीने के लिए दिया ही नहीं गया। खैर अब यहाँ पर कोई भी केस हो, फादर डेवन यहाँ पर गलत साबित हो जाते हैं। लेटर हम कार्डिनल कैरो को देखते हैं जो कि फादर डेवन से ये कहते हैं कि वेटिकन भी कॉम्प्रोमाइज हो चुका है, जजेस पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता एंड वो लोग ऑफिस ऑफ एग्जॉर्सिज्म को बंद कर रहे हैं। पिछले छह महीने में एक भी एग्जॉर्सिज्म नहीं किया गया है।
एंड यहाँ पर जितने भी बारह एक्सपर्ट EXORcist हैं, उनको आम कामों पर लगा दिया गया है। कार्डिनल कैरो फादर डेवन को एक लेडी की फ़ोटो एंड एड्रेस देकर उन्हें मिलने के लिए कहते हैं। ये लेडी भी एक एक्सपर्ट EXORcist होती है जो कि मार्कस एंड थॉमस की तरह अंडरग्राउंड थी। थॉमस एंड मार्कस को पुलिस के साले ने अरेस्ट कर लिया था। थॉमस उसे एंड पुलिस को कन्विंस करने जाता है। कहता है हॉस्पिटल के सभी लोग खतरे में हैं। सिंडी पजेस हो चुकी है एंड वो सबको मार डालेगी। पुलिस वाले को वो अपने विजन के बारे में बताता है। चर्च का हुलिया एक्सप्लेन करता है एंड सिंडी के फेवरेट सॉन्ग के बारे में भी बोलता है। पुलिस ऑफिसर को ये सुनकर थोड़ा सा अजीब लगता है वो चर्च सिंडी के बचपन का चर्च था, जहाँ पर वो रेगुलरली जाया करती थी। वो गाना भी वो अक्सर गाती थी। आइलैंड में नेक्स्ट मॉर्निंग रोज एंडी से मिलकर ये कहती है कि उसे नहीं लगता कि वो अकेला चार बच्चों को संभाल पाएगा, स्पेशली ब्लाइंड किड को। किसी भी बच्चे के सुइसाइड अटेम्प्ट को फॉस्टर बोर्ड को रिपोर्ट करना अनिवार्य था। एंडी इस चीज से परेशान हो जाता है एज रिपोर्ट करने के बाद उसके foster home का स्टेटस खराब हो जाता। एंड वो रोज से ये कहता है कि कल का इंसिडेंट सुइसाइड अटेम्प्ट नहीं था। यहाँ पर जस्ट ये बात थी कि किड्स एक स्टूपिड चैलेंज गेम खेल रहे थे। वो अब उस कुएँ को अच्छे से क्लोज कर देता है। एंडी के पड़ोसी कॉलन एंड रस इन बच्चों के लिए कुछ एप्पल्स लाते हैं, जिसे उन्होंने अपने फार्म में उगाया था। ये वॉशिंगटन एप्पल थे जो कि इंडिया में काफी महँगे बिकते हैं, लाइक टू सिक्सटी रुपीज पर केजी। कॉलन शेल्बी को आज अपने फार्म हाउस पर आने के लिए बोलता है, एज आज एक बकरी की डिलीवरी डेट थी। हॉस्पिटल में पुलिस वाला सिंडी से मिलने जाता है, जहां पर सिंडी अब उसको पजेस स्टेट में दिखाई देती है। उसकी आंखें काली हो गई थी, लाइट सब फ्लिकर होने लगी थी। अब जाकर उसको पोजेशन पर यकीन होता है और वो अपने साले को फोन करके दोनों EXORcist को यहाँ पर लाने के लिए बोलता है। थॉमस एंड मार्कस अब हॉस्पिटल में आते हैं जो कि बिल्कुल एम्प्टी था। पुलिस ने सभी लोगों को इवैक्यूएट कर दिया था। सिंडी को अब हम एक रूम में देखते हैं जो कि एक नर्स को पकड़े हुई थी। नर्स को वो स्वीट कैंडी कहती है एंड देखते ही देखते वो उसके गले को काट कर वेंटिलेशन ओपनिंग के थ्रू भाग जाती है। इधर घर में केलब अब एक एप्पल को खाने जाता है जिसमें से कीड़े निकलते हैं। ओवेंस के मुताबिक एप्पल्स में कीड़े निकलना किसी demonic प्रेजेंस की ओर इशारा करता है। वेरिटी केलब से कल रात के बारे में पूछने जाती है, बट केलब उसे कोई भी आंसर नहीं देता। लेटर ऑन रोज उससे बात करने जाती है, तब भी वो ठीक से नहीं जवाब देता। रोज को यहाँ पर यह लगता है कि घर केलब के लिए ठीक नहीं है। वो एंडी से कहती है कि डिप्रेशन को डिटेक्ट करना आसान नहीं होता। वो एंडी की वाइफ निकी का एग्जाम्पल देती है कि कैसे उसके साथ रहते हुए भी एंडी को पता नहीं चला कि वो सुइसाइडल है। एंडी एंड रोज के बीच इस पर थोड़ी सी बहस भी हो जाती है, जिसको ग्रेस सुन लेती है। उसके बाद में हम शेल्बी को कॉलन के फार्म में देखते हैं, जहां पर बकरी एक डिफॉर्म्ड प्रीमेच्योर बेबी को जन्म देती है, जिसे कॉलन लेटर मार डालता है। एंडी केलब से बात करने जाता है, जहां पर केलब कल रात के बारे में ये बोलता है कि उसे वहां पर वेरिटी ले गई थी। इस बात से वेरिटी साफ इनकार करती है, तब वो अपने कमरे में सो रही थी एंड लेटर शेल्बी के साथ में केलब को ढूंढ भी रही थी।
हॉस्पिटल में सिंडी अब बेबीज वार्ड में आ जाती है एंड एक बेबी को अपने हाथ में लेकर उसे अपना अगला शिकार बनाना चाहती थी। मार्कस उसके पास में जाकर एग्जॉर्सिज्म करता है बट सिंडी उसे एक हाथ से पकड़ लेती है एंड उसका गला दबाने लगती है। यहाँ पर थॉमस फिर से अपना मेथड ट्राई करता है। सिंडी के सामने उसका गाना गाने लगता है, जिसको सुनकर सिंडी शांत होने लगती है। बेसिकली पजल स्टेट में भी सिंडी के सबकॉन्शियस माइंड को पता था कि ये गाना क्या है एंड वो कौन है। अभी डीमन के साथ में उसका इंटीग्रेशन नहीं हुआ था, इसलिए उसको बचाया जा सकता था। थॉमस उसको ऐसे ही डिस्ट्रैक्ट करके सिंडी के हाथ से बेबी को ले लेता है। बेबी मिलते ही दोनों Exorcist फिर से एग्रेसिव होकर एग्जॉर्सिज्म करने लगते हैं। थॉमस एक बार फिर से सिंडी के विजन में आ जाता है एंड इस बार सिंडी चर्च की गैलरी में बैठी थी। डीमन कन्फेशन बॉक्स में था। थॉमस विजन में भी एग्जॉर्सिज्म करते हुए कन्फेशन बॉक्स में आता है, जहां पर डीमन ये कहता है कि मार्कस तुमसे जलता है एंड तुम्हारी इस एबिलिटी से जलता है। थॉमस उसके बहकावे में नहीं आता और एग्जॉर्सिज्म करता जाता है। यहाँ पर वो डीमन उसी बॉक्स में जलकर मारा जाता है एंड इसके साथ ही सिंडी भी फ्री हो जाती है। पुलिस ऑफिसर इन दोनों से माफी मांगकर उन्हें उनकी वैन वापस दे देते हैं। मार्कस यहाँ पर थॉमस को फिर से वार्न करता है कि उसे इस तरह विजन में जाना अभी भी रिस्की लग रहा था, जिस पर थॉमस ये कहता है कि इसी से आज मैंने तुम्हारी जान बचाई है। वेटिकन में जजेस कार्डिनल कैरा को एक फेक केस में अरेस्ट कर देते हैं, जिसे फादर डेवन देख लेते हैं। वो फौरन ही मार्कस को फोन लगाकर किसी सेफ जगह पर छुपने के लिए बोलते हैं। इधर आयरलैंड में शेल्बी को घर के आसपास अब डिमोनिक वॉइसेस सुनाई देने लगी थी। वो हाईली रिलीजियस था, इसलिए ऐसी चीजों पर यकीन रखता था। फाइनली एंडी रोज से रिक्वेस्ट करता है कल के इंसिडेंट को रिपोर्ट ना करने के लिए कहता है। ऐसे सभी बच्चे सालों से यहाँ पर थे, कंफर्टेबल थे, यदि उनको अलग कर दिया गया तो वो सिस्टम के विक्टिम हो सकते थे। एंडी अब से ज्यादा जागरूक रहने की बात करता है। उसके घर में एक रूम खाली था जहां पर वो रोज को भी रहने का ऑफर देता है एंड रोज भी इस चीज के बारे में मानकर एंडी को एक चांस दे देती है। ग्रेस इन सबको सुन लेती है और डर कर एंडी से ये कहती है कि वो इस घर को छोड़कर नहीं जाना चाहती। लेटर ऑन उस रात एंडी को घर के बाहर कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। देखने पर वहां पर शेल्बी था। वो घर पर बेबी बकरी का खून लगा रहा था। एज बाइबल में ये लिखा था कि बकरी का खून प्रोटेक्शन देता है। एंडी अब उस पर भी गुस्सा करके उस बेबी बकरी की बॉडी को ले लेता है और एपिसोड टू यहीं पर खत्म हो जाता है। एपिसोड तीन की शुरुआत बेल्जियम देश के एंटवर्प में होती है, जहां पर कार्डिनल गैलियो अपने साथियों से मिलने आए थे। यहाँ पर भी वो लास्ट सीजन के साइमन की तरह ऐश को हवा में उड़ाकर एक रिचुअल करते हैं। एक डीमन आकर उसके एक फ्रेंड को पजेस करता है एंड लेटर ऑन इसके जश्न में सभी लोग एक केक खाते हैं। केक खाते ही सभी लोगों की तबीयत बिगड़ने लगती है और कार्डिनल गैलियो खून की उल्टी करते हैं। यहाँ पर हम उस लेडी को देखते हैं जिसके बारे में कार्डिनल कैरो ने फादर डेवन से कहा था।
सीरीज में इस लेडी का कोई भी नाम नहीं है, हालांकि वो खुद को माउस कहती रहती है। इसका सिग्निफिकेंस हमको आगे पता चलेगा। माउस अब सभी लोगों को जलाकर मार देती है एंड माउस यहाँ पर थोड़ी एग्रेसिव EXORCIST होती है। एंडी अब अपने घर के एक कोने में उस बकरी के बच्चे की बॉडी को दफना देता है। अब कुछ पल के लिए उसे भी कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। Marcus and Thomas Seattle city आते हैं जो कि नैकबर्न आइलैंड से सटा हुआ है। थॉमस को वहां पर एक और विजन आता है जहां पर उसे एक बच्ची दिखाई देती है। ये लोग मिसेस ग्राम के घर पर आए थे जिनका मानना था कि उनकी बेटी हार्पर पजेस्ड हो गई है। मार्कस एंड थॉमस यहाँ पर हार्पर को देखते हैं जो कि काफी बीमार दिख रही थी। हार्पर ये कहती है कि मेरे अंदर एक फ्रॉग डीमन है एंड वो मुझसे ये सब करवा रहा है। फादर डेवन अब माउस से मिलता है एंड उससे कॉन्स्पिरेसी से फाइट करने के लिए मदद मांगता है। एंडी शेल्बी को डांटता है एज उसने घर पर बकरी का खून लगाया था। शेल्बी को अब स्कूल जाते टाइम फिर से कुछ आवाजें सुनाई देती हैं जहां पर धीमी विस्पर्स में कोई ये कहता है कि तुमने मेरे घर को खून से रंग दिया। शेल्बी इसे सुनकर अपने बाइबल को आगे रखकर उस आवाज को फॉलो करने लगता है। घर में हार्पर को एक दौरा पड़ता है जहां पर वो चीखने चिल्लाने लगती है। मार्कस उससे एरामिक एंड थॉमस उससे स्पेनिश में बात करने जाते हैं बट कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलता। लेटर मार्कस को यह पता चलता है कि हार्पर की मॉम क्रिस मैकनेल की बुक को पढ़ती रहती है, यानी कि EXORCIST वन वाली चीज। मार्कस को यह पोजेशन नहीं लगता है जिसके कोई भी साइन अभी तक नहीं मिले थे, like extra physical strength, speaking different languages, दूसरों की लाइफ के बारे में जानकारी इत्यादि। अब रोज भी मिसेस ग्राम से मिलने आती है एज हार्पर कई दिन से स्कूल नहीं आई थी। यहाँ पर रोज के फॉस्टर केयर ऑफिसर होने के कारण से उसे बच्चों के अब्यूज केसेस भी आते रहते थे। स्कूल वालों ने यहाँ पर कंप्लेंट दर्ज की थी तो रोज रूटीन चेकअप के सिलसिले में आई थी। मिसेस ग्राम उसे घर में आने नहीं देती और बहाना बनाकर बाहर भेज देती है। थॉमस अब एग्जॉर्सिज्म करने के लिए रेडी था बट मार्कस उसको रोकता है, कहता है कि इसका कोई भी प्रूफ नहीं है एंड जो लोग पजेस नहीं होते उन पर एग्जॉर्सिज्म करने से उनकी जान भी जा सकती है। थॉमस अब अपने विजन पर भरोसा करते हुए अपने डिसीजन को जस्टिफाई करता है बट फिर भी मार्कस उसको रोकता है। अब मार्कस रोज से मिलकर ये कहता है कि हार्पर बीमार है, वो एंड थॉमस सिर्फ स्पिरिचुअल हेल्प के लिए यहाँ पर आए हैं। इससे रोज सरप्राइज नहीं होती एज उसे ये मिसेस ग्राम का डेस्परेट अटेम्प्ट लगता है। रोज ये कहती है कि हार्पर छह साल से हॉस्पिटल में आती जाती रही है, उसकी मॉम उसका ठीक से ख्याल नहीं रख रही। मार्कस को ये सुनकर शौक लगता है, वो घर में जाकर चेक करने लगता है एंड उसको कई सारी मेडिसिन दिखाई देती हैं जिसे मिसेस ग्राम हार्पर को देकर अब्यूज कर रही थी। वो फौरन ही हार्पर के पास जाता है एंड उसको पकड़कर ये कहता है कि तुम्हें कुछ भी नहीं हुआ है, तुम पजेस्ड नहीं हो। वो अब मिसेस ग्राम पर चिल्लाता है एंड उसके सामने दवाइयों को फेंक कर उसे अब्यूज करने के लिए डांटता है। यहाँ पर Mrs Graham, Thomas and Marcus के बीच में फाइटिंग होती है। थॉमस को चोट लगती है एंड लेटर पुलिस आकर मिसेस ग्राम को अरेस्ट कर लेती है।
मार्कस रोज की मदद से हार्पर को हॉस्पिटल शिफ्ट करता है। बेसिकली यहाँ पर मिसेस ग्राहम एक मेंटली सिक मदर थी। वो क्रिस मैकनेल के बुक को पढ़कर उसके बहकावे में आ गई थी एंड ऐसी ही स्टोरी लाइन हमने इस साल आई हॉरर मूवी रन में भी देखी थी। मैंने उसका भी एक्सप्लेनेशन कर दिया है, आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं, link is in the description. Thomas को भी अब फाइनली रियलाइज होता है कि विजन्स पर 100% यकीन नहीं किया जा सकता एंड डीमंस उसको गलत विजन्स दिखाकर गुमराह भी कर सकते हैं। उधर घर में एंडी ग्रेस को घर से बाहर लाने की कोशिश कर रहा था। ग्रेस भी धीरे धीरे हिम्मत करके घर से बाहर आती है। शेल्बी आवाज को फॉलो करते हुए एक लेक पर आया था जहां पर निकी ने सुसाइड किया था। एज वहां पर आवाज स्ट्रॉन्ग थी तो वो वहां पर बाइबल पढ़ने लगता है। इधर ग्रेस अब बाहर एंडी के साथ में गार्डन में थी, तभी अचानक से ही मौसम बदल जाता है। तेज हवाएं चलने लगती हैं। सैकड़ों रेवन बर्ड्स का झुंड एंडी एंड ग्रेस के ऊपर गिरने लगता है। Damn these raven birds again. अब एंडी को यहाँ पर कुछ भी समझ में नहीं आता एंड वो ग्रेस को उठाकर घर में भागता है, लेकिन घर की दीवारों से ग्लासेस से टकराकर रेवन बर्ड्स मर जाती हैं। एंडी को ये देखकर शौक लगता है एंड तभी एंडी का नेबर कॉलन आकर ये कहता है कि शेल्बी लेक में खड़ा हुआ है एंड वो भी शौक में था। एंडी शेल्बी के पास जाकर उसे डांट कर घर पर वापस लेकर आता है, कहता है कि यहाँ पर कोई भी इविल नहीं है। माउस अब फादर डेवन को एक अंडरग्राउंड बंकर में लेकर जाती है जहां पर उसने सिस्टर डलोरिस को कैद कर रखा था। सिस्टर डलोरिस भी एक एक्सपर्ट EXORCIST हुआ करती थी। अब डेविल वर्शिपर्स ने उसको पकड़कर उसका इंटीग्रेशन एक डीमन के साथ में करवा दिया था, यानी कि वो EXORCIST को टारगेट कर रहे थे। फादर डेवन को ये देखकर शौक लगता है एंड इसी के साथ में एपिसोड तीन का भी अंत हो जाता है। एपिसोड फोर की स्टार्टिंग में रोज एंडी से हार्पर के बारे में कहती है। वो उसे इस घर में लाना चाहती थी एज दूसरा घर अवेलेबल नहीं था, जिसके लिए एंडी फौरन ही मान जाता है। ये बात वो सभी किड्स को बताता है, बट ग्रेस इसे लाइक नहीं करती। लेटर ऑन वो एंडी से ये कहती है कि उसे यहाँ नहीं होना चाहिए। ग्रेस यहाँ पर some sort of possessed state में दिख रही थी, बट बात इससे कई ज्यादा गहरी है। खैर बेल्जियम में फादर डेवन डलोरिस पर एग्जॉर्सिज्म करने जाते हैं, जिसे देखकर डीमन हंसने लगता है। माउस ये कहती है कि इसका कोई भी फायदा नहीं है, वो इंटीग्रेटेड है। डीमन ने डलोरिस की सोल को कंज्यूम किया है। फादर डेवन ये कहते हैं कि छह महीने पहले मैंने शिकागो में दो प्रीस्ट को एक इंटीग्रेटेड लेडी को फ्री करते हुए देखा है। बेसिकली वो यहाँ पर एंजेला की बात कर रहा था, बट वहां पर एंजेला फुली इंटीग्रेटेड नहीं थी, उसने अपनी सोल को छुपा लिया था एज उसके पास में एक्सपीरियंस था। माउस ये कहती है कि अब सिस्टर डॉलरिस का कुछ भी नहीं हो सकता।
अब एंडी पीटर नाम के एक फिशर डिपार्टमेंट के ऑफिसर को उन रेवन बर्ड्स की जांच करने के लिए बुलाता है। शेल्बी को ये डिमोनिक ओमेन लगता है, बट पीटर को सिर्फ ये ग्लोबल वार्मिंग एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के वेरिएशन का ओमेन लगता है। वो कहता है कि बर्ड्स अर्थ के मैग्नेटिज्म के सहारे ट्रेवल करती हैं, जब भी उसमें गड़बड़ होती है तब ऐसा हादसा हो सकता है। रियलिटी में वो भी श्योर नहीं था, बट बच्चे को कन्विंस करने के लिए ये सब वो कहता है। Thomas, Marcus, Rose and Harper अब आइलैंड पर आते हैं एंड आइलैंड पर पैर रखते ही थॉमस को डिमोनिक साउंड सुनाई देने लगती हैं। एंडी एंड किड्स हार्पर को वेलकम करते हैं। ग्रेस हार्पर को घर में से ही देख रही थी, तभी घर शेक होने लगता है एंड हवाएं चलने लगती हैं। ग्रेस डर कर वापस अपने रूम में चली जाती है। एंडी यहाँ पर थॉमस एंड मार्कस को घर का टूर करवाता है। थॉमस को वेरिटी के रूम के बाहर घर शेक होता हुआ नजर आता है। जैसे जैसे फादर थॉमस आगे बढ़ते हैं हम देख पाते हैं रूम के अंदर कोई और भी था। खैर जब ग्रेस उसके पीछे आती है तब डिमोनिक आवाज और तेज हो गई थी। मार्कस एंड एंडी गार्डन में कैजुअल बातें कर रहे थे, तभी उनको डेड रेवन बर्ड दिखता है। पूछने पर एंडी ये कहता है कि अचानक सैकड़ों बर्ड्स आसमान से उसके घर पर गिर गई थी। मार्कस को ये चीज काफी ऑड लगती है एंड मैं तो पहले से ही कहता हूँ कि जब भी आप रेवन बर्ड को देखो तो सैकड़ों किलोमीटर दूर भाग जाया करो, बट मेरी सुनता कौन है। थॉमस अब मार्कस को अपने विजन के बारे में बताता है उसे ये प्लेस ऑड लग रही थी। मार्कस अब आइलैंड के चारों ओर एक चक्कर मारने जाता है। यहाँ पर वो पीटर से मिलता है। पीटर अब पैसिफिक ड्रैगन फिश की डेड बॉडी को एग्जामिन कर रहा था, जो कि अपेरेंटली डीप ओशन का जीव है। वो यहाँ पर कैसे आया उससे वो हैरान था। मार्कस एंड पीटर कुछ चिट चैट करने लगते हैं। फादर डेवन अब डोलोरिस को दारू पिलाकर उससे कॉन्स्पिरेसी के बारे में इंफॉर्मेशन लेने लगता है। डोलोरिस ये कहती है कि वो लेडी जो तुमको शिकागो में मिली थी वो ही अभी सबकी बॉस है, उनका अगला शिकार तुम हो। Next Marcus and Thomas line पर हैं। तभी डोलोरिस फादर डेवन को हमला करके उसे मारने लगती है और माउस आकर डेवन को बचाती है। फादर डेवन माउस को मार्कस एंड थॉमस के बारे में कहता है। वो मारिया वॉल्टर्स के बारे में भी बताता है। ऐसा हमको पता है कि आखिरी सीजन में उसका और डीमन का इंटीग्रेशन हो गया था एंड वही इस डेविल वर्शिपर कॉन्स्पिरेसी संस्था की मुखिया थी। एंडी अब थॉमस को इस foster house के एक रिचुअल में बुलाता है। यहाँ पर जब भी कोई न्यू किड आता था उसे दीवार पर अपने फिंगरप्रिंट लगाना होता था ताकि उन्हें हमेशा के लिए याद रखे कि वो अब इस फैमिली का हिस्सा हैं। हार्पर अब अपना हैंड इम्प्रिंट उस दीवार पर लगा देती है। थॉमस का शक और भी ज्यादा बढ़ने लगता है उसने इस विजन को सिंडी के चर्च वाले विजन में भी देखा था। उसी रात रोज अपने रूम में सो रही थी एंड तभी उसको अचानक से एक ब्लैक परछाई दिखाई देती है। वो उस पर हमला करने आती है। रोज उससे लड़ रही थी कि तभी उसे हार्पर की चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है। हार्पर अपने मॉम के बुरे नाइटमेयर से डर कर उठती है एंड रोज उसको पकड़कर शांत करती है। थॉमस अब अपने शक को मार्कस के साथ में शेयर करता है। दोनों अगले कुछ दिन तक यहीं रहने का डिसीजन ले लेते हैं। अगले दिन एंडी ग्रेस को फिर घर से बाहर लाता है और इस बार कुछ अजीब नहीं होता।
ग्रेस एंड एंडी दोनों खुश थे। उस दोपहर वेरिटी स्कूल से जल्दी आती है और एंडी को घर में ढूँढने लगती है। वो उसे ढूंढते ढूंढते निकी के पेंटिंग स्टूडियो रूम में आती है। यहाँ पर अजीब बात ये थी कि एंडी ग्रेस को इसी रूम में सुला रहा था, बट शॉकिंगली जब वेरिटी उस रूम में जाती है तो वहां पर सिर्फ ओल्ड पेंटिंग्स और बिखरा हुआ सामान होता है एंड कुछ सड़ा हुआ खाना। ग्रेस उसे वहां पर नहीं दिखती और इसी के साथ में एपिसोड फोर यहीं पर खत्म हो जाता है। एपिसोड फाइव की शुरुआत में वेरिटी निकी के स्टूडियो में थी, जहां पर अब एंडी ग्रेस को ढूंढते हुए आता है। ग्रेस वेरिटी की ओर इशारा करती है। वेरिटी ये पूछती है कि ग्रेस कौन है और तुम किससे बात कर रहे हो। इससे एंडी बहुत ही ज्यादा सरप्राइज्ड हो जाता है कि तभी उसके सामने बैठी हुई ग्रेस गायब हो जाती है। उसका रूम पूरी तरह से बदल जाता है एंड उस रूम के अंदर उसको निकी के स्टूडियो की चीजें दिखने लगती हैं। मतलब कि ग्रेस यहाँ पर रियल बच्ची नहीं है बल्कि एक डीमन है। जी हाँ, जो कि ग्रेस के रूप में आकर एंडी को फंसा रही थी। और यही रीजन है कि हमने पिछले चार एपिसोड्स में कभी भी ग्रेस को बाकी बच्चों के साथ में बात करते हुए नहीं देखा। एंडी इन सबको देखकर सदमे में था, उसे समझ में नहीं आता कि क्या हो रहा है। हम यहाँ पर यह भी देख पाते हैं कि कैसे ये डीमन एंडी के चेस्ट पर एक घाव दे देता है एंड वो टाइम के साथ में काफी ज्यादा खतरनाक होने लगता है एंड उसके अंदर से कीड़े भी निकलने लगते हैं। वो अब ग्रेस को सिर्फ निकी के ग्रीफ से पैदा हुआ भ्रम या फिर हेलुसिनेशन मानने लगता है। वो ग्रेस से दूर भागता है। वो हड़बड़ी में बच्चों के साथ कैंपिंग करने का प्लान बनाता है जिसे सभी किड्स लाइक करते हैं। मार्कस एंड पीटर आइलैंड की हिस्ट्री के बारे में चिट चैट करते रहते हैं। पीटर ग्लेन पावल नाम के एक आदमी के बारे में बताता है जिसने फिफ्टीज में यहाँ पर अपनी फैमिली को मार डाला था। ग्लेन एक नॉर्मल फैमिली मैन था जो कि बिना वजह ही वॉयलेंट हो गया था। उसने अपनी बड़ी बेटी को छोड़कर सबको मार डाला एज उस दिन वो घर पर नहीं थी। मार्कस को ये डिमोनिक पोजेशन का केस लगता है। वो ओल्ड एज होम में जाकर ग्लेन की बेटी से बात करता है। ओल्ड लेडी भी वही बात कहती है कि मेरे डैड काफी अच्छे इंसान थे बट सडनली उनके अंदर बदलाव आ गया, वो एक्सट्रीमली वॉयलेंट हो गए थे। मार्कस को यहाँ पर यह कंफर्म हो जाता है कि 60 साल पहले यहाँ पर एक डीमन था एंड उसका यहाँ पर यह भी शक है कि वो अभी भी इसी आइलैंड पर है। बेल्जियम में माउस फादर डेवन को डलोरिस को मारने के लिए एक होली वाटर से भरा हुआ इंजेक्शन देती है। डेवन अभी भी श्योर नहीं था। डलोरिस के अंदर का डीमन भी उससे गिड़गिड़ा रहा था। वो सेल्फिश तरीके से अपनी लाइफ की भीख मांग रहा था, जिससे डेवन को कंफर्म हो जाता है कि इस बॉडी के अंदर सिस्टर डलोरिस की सोल नहीं है, एज सिस्टर डलोरिस कभी भी सेल्फिश नहीं होगी। डेवन अब डलोरिस की बॉडी पर इंजेक्शन लगा देता है जिससे डीमन वहीं जलकर राख हो जाता है एंड ये दोनों अब शिकागो के लिए निकल जाते हैं एज मारिया वॉल्टर्स वहीं पर थी। कैंप साइट में किड्स एंजॉय कर रहे थे एंड एंडी को ग्रेस वहां पर भी हॉन्ट करने लगती है।
अब वो आसानी से बाहर आ गई थी, इससे एंडी का शक यकीन में बदल जाता है। जब एंडी उसे दूर भागने लगता है, तब ग्रेस उस पर गुस्सा करके उसे फिजिकली टॉर्चर करने लगती है। एंडी के शोल्डर में दर्द होता है, जिससे वो चिल्लाता है। ग्रेस अब गुस्से में किड्स की चारों ओर घूमने लगती है। उधर थॉमस घर पर रोज से मिलने जाता है, बट घर खाली था। वो इलीगली घर में घुसता है एंड तभी पैरानॉर्मल एक्टिविटी शुरू हो जाती हैं। घर हिलने लगता है एंड डिमोनिक आवाजें तेज हो जाती हैं। हम ग्रेस को अब उसके बगल में खड़ा हुआ भी देखते हैं। थॉमस घर में घूमते घूमते निकी के स्टूडियो पर आता है। कैंप में अब शेल्बी को भी फिर से आवाजें सुनाई देने लगती हैं। वहां पर अब ट्रक गायब था, जिसे ढूंढने के लिए वेरिटी जाती है। वेरिटी को ट्रक उसी हॉन्टेड हाउस में मिलता है जिसे हमने पहले एपिसोड में देखा था। ग्रेस निकी के स्टूडियो में थी एंड उसके हाथ में एक डॉल थी जिसे अब वो दीवार पर पटकने लगती है। उसके साथ ही हम ये देखते हैं कि ट्रक वेरिटी के गले को पकड़े हुए है और वो भी उसे दीवार से पटकने लगा था, यानी कि ग्रेस ट्रक को पजेस करके उसके हाथों से वेरिटी का मर्डर करवा रही थी। थॉमस को डॉल पटकने की आवाज सुनाई देती है एंड वो वहीं पर एग्जॉर्सिज्म करने लगता है, जिससे ग्रेस गुस्से में आ जाती है एंड स्टूडियो में सारी पेंटिंग्स हवा में उड़ने लगती हैं। थॉमस इससे नहीं डरता और अपना काम जारी रखता है। एंडी एंड रोज भी दोनों किड्स को ढूंढते हुए आते हैं। एंडी ट्रक को रोक लेता है। रोज वेरिटी को चेक करके उसे हॉस्पिटल ले जाने लगती है। ट्रक को कुछ भी समझ में नहीं आता कि उसने ऐसा क्यों किया एंड वो भी काफी ज्यादा शौक में था। थॉमस को अब स्टूडियो के अंदर एक पत्थर मिलता है, जिसे उठाने पर उसे फिर से कुछ विजन्स दिखाई देते हैं। इस आइलैंड पर कई लोग इस डीमन का शिकार हुए थे। उन सब ने अपने अपने बच्चों को मार डाला था एंड उसमें ग्लेन पावल भी था। एक लेडी थी जिसने अपने बेटे को कुएं में फेंक दिया था, जिसकी स्टोरी वेरिटी फर्स्ट एपिसोड में कहती भी है एंड बाकी कई सारे लोग भी थे। थॉमस को इससे 100% यकीन हो जाता है कि इस घर के अंदर एक डीमन है। लेटर ऑन एंडी घर में आकर ग्रेस पर गुस्सा करने लगता है कि तभी ग्रेस उसे उसकी वाइफ निकी के रूप में दिखाई देती है और एपिसोड 5 यहीं पर खत्म हो जाता है। तो दोस्तों ये थी The exorcist season 2 के पहले 5 एपिसोड्स की एक्सप्लेनेशन। बाकी एपिसोड्स भी आपको जल्दी ही देखने को मिलेंगे एंड ये वाला जो सीजन है वो पिछले सीजन से उतना ज्यादा जुड़ा हुआ नहीं है, ऑलमोस्ट इंडिपेंडेंट ही है। यहाँ पर VFX, story, makeup and music अच्छा है एंड ये पिछले एपिसोड से भी स्केरी लगा मुझे। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकॉन को जरूर दबा देना ताकि आप तक सारी नोटिफिकेशन आ जाएंगी एंड मेक श्योर कि आप ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट करें। तो मैं आप सबसे मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।